और एक और सवाल छोटा सा बस एक हलका साही सही कमेंड करते हैं कि काफी डिसकेशन चल रही है आजकल सेक्विलरिजम पर और सेक्विलरिजम के इस्तलाह और उसके तारीफ पर तो सेक्विलर निजाम में शुमूलियत की बात भी उसके साथ चल पड़ती है और इस पर अलग- आरा शुरू से पाई जा रही है या यह नए दौर की पैदाइश है देखें एक जमाने तक सेक्विलरिजम क्या है उस तालूस से कोई वजाहत नहीं थी और सेक्विलरिजम के बारे में यह समझा जाता था कि किसी मजहभी हकूमत के तहत रहने से बहतर यह है कि सेक्विलर का मतलब है तमाम मजहभों को अपने अपने मजहभ पर चलने की आजादी है यह सेक्विलरिजम का मतलब समझा गया था लेकिन वक्त ने यह साबित कर दिया कि सेक्विलरिजम का मतलब यह है कि ला मजहभियत को आजादी होगी मजहभ को कोई आजादी नहीं होगी ला को डिक्टेट करेगा कि क्या चीज सही और क्या चीज सही नहीं है या लामजभियत बताएगी मजभ नहीं बताएगा सेकुलरिजम की यह माना अभी हाल फिलहाल में अलमा को पता चलना शुरू हुए है और उसकी वज़ाई है कि सेकुलर गर्वर्मेंट की जो हरकते हैं वो ग या नहीं है मैं समझता हूँ मेरी जाती राई यह है कि सेकुलरिजम या सेकुलरिस्ट से जादा मुतशदिद फंडमेंटल एक्स्ट्रीमिस्ट कोई नहीं हो सकता यहां तक कि एक मजभी कितनी ही कोशिश क्यों ना करे वो सेकुलरिस्ट के लेवल तक की जो एक्स्ट्रीमि में बहुत शुक्रिया जजाकुम लो खैर और खैरन कसी इरा ठीक नहीं है यह बहुत शुक्रिया